नमस्कार दोस्तों, InFocus Civil Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आजकल एक चर्चा बहुत ज़ोरों पर है और वो है यूपी एडेड स्कूल्स की वैकेंसी, जो कि Clerk की या लिपिक पद की वैकेंसी है, उन पर बहुत ज़्यादा चर्चा इस समय हो रही है। और देखिए, कोई भी वैकेंसी आती है तो उस पर चर्चा होना तो लाजमी रहता ही है, पर यहाँ पर चर्चा का एक और कारण भी है, क्योंकि ये वैकेंसी जो है भरी जानी है पूरी ऑफलाइन मोड में, ऑनलाइन में नहीं भरी जानी है। इस कारण से थोड़ी बहुत कन्फ्यूजन्स लोगों के मन में हैं। वो कन्फ्यूजन्स इसलिए भी हैं क्योंकि इसकी वैकेंसी जो है वो किसी एक पर्टिकुलर साइट पे ना आकर के बल्कि अलग-अलग विद्यालयों द्वारा इसकी वैकेंसी निकाली जा रही है। तो इन सभी कन्फ्यूजन्स को मेरी ये कोशिश है कि आज के इस वीडियो में मैं सारी कन्फ्यूजन्स को एक साथ उसका समाधान कर दूंगा। इसमें हम लोग इस वैकेंसी की जो 1621 पद की वैकेंसी है, 1621 वैकेंसी है, इसको हम लोग जो है ये तो देखेंगे ही कि इससे रिलेटेड सामान्य बातें क्या-क्या हैं, क्या प्रोसीजर है, क्या कैसे भरना है फॉर्म, क्या-क्या कैसे सिलेक्शन होगा, वो सारी बातें डिस्कस करेंगे ही। उसके साथ में हम लोग यह भी डिस्कस करेंगे कि इसका जो इससे रिलेटेड जो अभ्यर्थियों के मन में कॉमन कुछ क्वेश्चंस होते हैं या फ्रिक्वेंटली आस्क्ड जो क्वेश्चंस होते हैं उस पर भी बात करेंगे। जैसे कि इसमें पे स्केल क्या रहने वाली है, क्या सैलरी लगभग आपको मिलेगी पहली, उसके बाद इसकी जॉब प्रोफाइल क्या है, working hours, work place, holidays, ये सब क्या होते हैं। उसके बाद एक महत्वपूर्ण प्रश्न जो कई लोगों के दिमाग में घूम रहा है कि इसमें क्या धांधली होने की संभावना है, ऐसा जो है कई यूट्यूब चैनल्स द्वारा अलग-अलग सबके मत व्यक्त किए जा रहे हैं। इस वजह से अभ्यर्थियों में खासा तनाव का माहौल है। तो यहाँ पे मैं इसका भी निराकरण करने की कोशिश करूँगा। उसके साथ में देखें तो यहाँ पर कितने परसेंटाइल वालों को एक्चुअली फॉर्म भरना चाहिए। एलिजिबिलिटी तो आप सभी को पता है कि 50 परसेंटाइल वालों की है, ये 50 परसेंटाइल की एलिजिबिलिटी है, परंतु क्या 50% के ऊपर सभी को भर देना चाहिए? तो उस पर भी हम लोग बात करेंगे कि कितने वालों को भरना चाहिए, आप अगर कम हैं आपके तो भरें या ना भरें। उसके साथ में हम लोग ये भी देखेंगे कि जो अदर डिस्ट्रिक्ट से आप भर सकते हैं कि नहीं, या फिर एक से ज़्यादा कॉलेज में अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं, या फिर जो फॉर्म की सूचना है वो कैसे मिलेगी हमें। तो आज के इस वीडियो में हम इन सभी प्रश्नों का समाधान कर रहे होंगे। तो चलिए अपनी बात को शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आपको ये पता ही है कि ये वैकेंसी जो है वो 1621 पदों के लिए है, ठीक है, जो कि ठीक-ठाक वैकेंसी है। और उसमें अब देखें कि एप्लीकेशन जो इसका कुछ एक सामान्य बातें हैं जिसको हम लोग जल्दी कवर कर लेते हैं, फिर हम लोग अपने मुख्य प्रश्न पर आएँ। तो देखिए, जो एप्लीकेशन है वो आपका 6 अक्टूबर से 27 अक्टूबर तक भरा जाएगा। फीस, और ये देखिए एप्लीकेशन जो 6 अक्टूबर 27 अक्टूबर है, यहाँ पे एक बात आपको ये ध्यान रखनी है कि इसमें अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट में अलग-अलग स्कूल्स के माध्यम से जो है वो वैकेंसी निकाली जा रही हैं।
ठीक है, तो ये ऐसा नहीं है इसी के बीच में सारी निकाल दी जाएंगी और इसी के बीच में आप लोगों को फिलअप कर देना है, लेकिन अभी एक साथ हर जगह की हर स्कूल्स की नहीं निकली है, धीरे धीरे निकल रही है। लगभग ग्यारह बारह जिलों की निकल चुकी है और बाकी की भी अभी निकल रही हैं। ठीक है, उसके बाद देखिए कि उसकी जानकारी कैसे मिलेगी, इस पर भी हम लोग आएंगे। उसके बाद देखिए फीस जो है वो आपको पता ही है कि जनरल और ओबीसी वालों के लिए साढ़े सात सौ, बाकियों के लिए पाँच सौ है। लेकिन ये यहाँ पर ध्यान देना है कि फॉर ईच कॉलेज है, ये कुछ एक बारीकियां हैं जो सामान्य जानकारी तो है, लेकिन उससे रिलेटेड भी कुछ एक बारीकियां हैं जिसको आप समझते चलिए कि फ़ीस जो भरनी है वो आपको हर कॉलेज में भरनी है। मतलब अगर आप किसी कॉलेज ए में अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो वहाँ पर आपको साढ़े सात सौ रुपये भरने हैं, उसके बाद कॉलेज बी में कर रहे हैं तो वहाँ पर भी भरने हैं, सी में कर रहे हैं तो वहाँ पर भी भरने हैं। अब समस्या ये है कि ज़्यादातर कॉलेजेस में केवल एक एक पद की वैकेंसी है, ठीक है, एक एक ही पद खाली हैं। उसके अलावा जो है हम देखें तो कुछ एक कॉलेजेस में दो पद खाली हैं। तो अब ऐसे में बहुत एक दुविधा बनी हुई है कि इतना ज़्यादा पैसा जो है इसमें हमें अप्लाई करना भी चाहिए कि नहीं, क्या हमारा कुछ संभावना बनती भी है कि नहीं। तो इन सभी प्रश्नों का हम आज समाधान पाने की कोशिश करेंगे। तो अभी तो आप ये समझिए कि फ़ीस जो है हर कॉलेज में अलग अलग भरनी है। उसके बाद जो एज है वो 18 टू 40 है, यानी कि 18 से 40 है, और जो एज का रिलैक्सेशन मिलते हैं वो भी अपने यथानुसार जो नियम है उसके अनुसार मिलेंगे। तो उसमें कोई बहुत ज़्यादा तनाव लेने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैक्सिमम एज काफ़ी है। उसके बाद देखिए मेरिट लिस्ट जो बनेगी वो इसमें डेट दी हुई है 6 नवंबर की। मेरिट लिस्ट मतलब आपका जब भी जो इसका सिलेक्शन प्रोसीजर है वो समझिए कि जब आप फॉर्म भर देंगे उसके बाद जो भी आपका परसेंटाइल होगा पेट स्कोर में, तो उस हिसाब से अब देखिए इसमें जो प्रोसेस है वो बेसिकली क्या है कि आपका टाइपिंग है और टाइपिंग के बाद इंटरव्यू है, बस यही दो प्रोसीजर हैं। तो अब जाहिर सी बात है कि टाइपिंग में ये लोग बुलाएंगे एक अगर वैकेंसी है तो उसके लिहाज से दस और इंटरव्यू में बुलाएंगे एक के हिसाब से तीन। मतलब अगर समझ लीजिए कि यहाँ पर एक बच्चे को उन्हें फाइनली सेलेक्ट करना है तो यहाँ पर बुलाएंगे इंटरव्यू के लिए तीन और इसमें बुलाएंगे दस। तो पहले तो आपको जो मेरिट लिस्ट एक बनेगी वो छः नवंबर को बनेगी, यानी अभी जब आप फॉर्म भर देंगे सत्ताईस अक्टूबर, कुछ ही दिनों में आपको पता चल जाएगा कि आप जो है आपको टाइपिंग के लिए बुलाया भी जाएगा या नहीं बुलाया जाएगा। ये आपको छः नवंबर को पता चल जाएगा। अब वो अगर मान लीजिए दो वैकेंसी है तो बीस लोगों को बुलाया जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए कि टाइपिंग की बात करें तो टाइपिंग जो आपकी ली जाएगी वो अब से लगभग जो है चालीस दिन बाद, यानी कि बाईस नवंबर को ये डेट है, डेट भी निर्धारित हो चुकी है। और उसके बाद इंटरव्यू की अगर बात करें तो चार दिसंबर को इसका इंटरव्यू है, मतलब लगभग दस बारह दिन बाद जो है इंटरव्यू है। तो ये प्रोसेस जो है वो काफ़ी जल्दी कराए जाने का स्थिति बनी हुई है, क्योंकि पिछले वर्ष से ही इसके बारे में चर्चा काफ़ी शुरू हो गई थी और आ, सरकार का बहुत ज़्यादा दबाव भी था कि इसको जल्दी से कंडक्ट कराया जाए, परंतु जो कॉलेज वाले थे वो इसके लिए एग्री नहीं हो रहे थे इसकी शर्तों पे। वो क्या मसला था उसको भी हम लोग आगे समझेंगे। तो इंटरव्यू जो है वो चार दिसंबर को हो जाएगा, उसके बाद रिजल्ट वगैरह आएगा, सारी चीज़ें, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सब कुछ होके आपको फाइनल जो ज्वाइनिंग मिल जाएगी वो मिलेगी सोलह जनवरी को। मतलब बहुत जल्दी इसका प्रोसेस शुरू हो गया, यानी दो से तीन महीने में आपको फाइनल जो है वो ज्वाइनिंग दे देंगे, ऐसा उनका दावा है, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला इसमें हम लोग एलिजिबिलिटी पे अगर बात करते हैं तो एलिजिबिलिटी में देखिए टेन प्लस टू तो है ही, टेन प्लस टू मतलब आप ट्वेल्थ पास हो। उसके साथ में देखिए ट्रिपल सी, ट्रिपल सी भी मांगा है। ट्रिपल सी आमतौर पे यूपी में ज़्यादातर लोगों के पास जो भी यूपी ट्रिपल एस सी की परीक्षा देते हैं उनके पास ट्रिपल सी रहता ही है। लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो भी बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसके जो इक्विवेलेंट में डिग्री मानी गई हैं वो भी बहुत जो है नॉर्मल सी हैं। जैसे कि आपके पास टेंथ ट्वेल्थ में अगर कंप्यूटर साइंस का विषय है या फिर कोई और डिग्री डिप्लोमा में कोई वन ईयर कोर्स आपने कंप्यूटर साइंस में किया हो, या फिर B C A, M C A, P G D C A, other higher degrees, मतलब इसके ऊपर जो भी हायर डिग्रीज हैं उनमें सब में अगर कंप्यूटर सब्जेक्ट एक विषय के रूप में शामिल है तो, और इसी प्रकार से टेंथ ट्वेल्थ में भी अगर आपका ये कंप्यूटर जो है वो एक विषय के रूप में शामिल है, कंप्यूटर सब्जेक्ट है यहाँ पर, कंप्यूटर एक सब्जेक्ट है, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो इसलिए बहुत ज़्यादा इसमें तनाव लेने की ज़रूरत नहीं है, आसान सी शर्तें हैं ये सब। तो टेन प्लस टू है, ट्रिपल सी है, और उसके साथ में देखिए पेट में जिनके फिफ्टी परसेंटाइल से ऊपर हैं उनको, अब देखिए फिफ्टी परसेंटाइल जो है वो मतलब बहुत बड़ी संख्या है जिनके फिफ्टी परसेंटाइल से ऊपर रखे गए हैं। ये दरअसल यहाँ पे लालच देने की कोशिश है। कट ऑफ उन्होंने ऐसी कोई डिक्लेयर की नहीं है, और फिफ्टी परसेंटाइल रखना ये दरअसल केवल इसलिए है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका फॉर्म भर सकें। और 50 परसेंटाइल का मतलब आप समझिए जो स्कोर है वो कहीं ना कहीं आपका जो है 40 से भी नीचे जिनका स्कोर है या 40-42 जिनका स्कोर है वो भी 50 परसेंटाइल के इधर आ जाते हैं। तो मतलब केवल 40-42 स्कोर वाले भी इसमें फॉर्म भर सकते हैं। लेकिन अब देखिए जब लेखपाल का जो हमारा स्कोर का कट ऑफ गया था वो गया था 64, वहाँ पे वैकेंसी भी ज़्यादा थी, यहाँ पे वैकेंसी कम है और 50 परसेंटाइल रख दिए, यानी 40-42 जो स्कोर है तो चौंसठ से इतना कम रख दिए हैं। और उसके बाद भी ये दावा है कि ये इसमें जो है ये लोगों को मतलब कुछ क्या फ़ायदा होगा। तो इस चीज़ को हम समझेंगे कि इन लोग को वास्तव में अगर आपके 50 परसेंटाइल से थोड़े ही ऊपर हैं तो क्या आपको फॉर्म भरना चाहिए या नहीं भरना चाहिए। मेरी ये सलाह है कि अगर आपके 50 percent, sixty percent, seventy percent, eighty percent, eighty percentile तक भी हैं अगर आपके, तो भी आपको इस बारे में नहीं सोचना चाहिए। मेरी केवल एक सलाह है, आप लोग चाहें तो इसे माने या ना माने, ये आपके ऊपर है। अगर आपको लगता है कि मतलब आपका चांसेस बनता है तो आप कर सकते हैं, लेकिन ये मेरी एक सलाह है, क्योंकि आप कोई भी अप्लाई करेगा तो देखिए वो एक कॉलेज में तो अप्लाई करेगा नहीं, वो तीन चार कॉलेजेस में करेगा ही, तो वो कुल मिला के आपके दो हज़ार तीन हज़ार रुपये उसमें जाएंगे।
और जो कंपटीशन है वो हम आगे आपको पूरा समझाने की कोशिश करेंगे कि क्यों मैं ऐसा कह रहा हूँ। तो देखिए उसके आगे अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पर आता है कि ये हम लोग को क्या प्रोसेस है इसका, कैसे हम लोग को फॉर्म भरना है। तो उसमें अगर हम लोग बात करें, देखिए इसका एक जो फॉर्म है उसके साथ में हम लोग को डीडी लगाना है। दो पन्ने का आसान सा फॉर्म है, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है। उसके साथ में हम लोग को डीडी लगाना है, जो भी रिक्वायर्ड अमाउंट आपका बनता है उसके हिसाब से डीडी लगाना है। डीडी जो है वो मैनेजर के नाम से बनेगी, जो भी उस विद्यालय का मैनेजर होगा उसके नाम से डीडी बनेगी। वो सारे चीज़ आप लोग जब कॉलेज को विजिट करेंगे, जो भी कॉलेज में आपकी वैकेंसी खाली है, जैसे ही आपको ये सूचना मिलती है तो आप उस कॉलेज में विजिट कीजिए और वहाँ पे पूछिए, सारी डिटेल्स आपको मिल जाएगी, वहाँ से आपकी स्थिति और क्लियर हो जाएगी। तो ये डीडी आप बनवा दीजिए, फॉर्म लगा दीजिए, उसके साथ में जो सेल्फ अटेस्टेड डॉक्यूमेंट्स हैं, सेल्फ अटेस्टेड डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं। अपने जो भी डॉक्यूमेंट्स आप दावे कर रहे हैं उसका सेल्फ अटेस्ट करके और उसको जो है रजिस्टर्ड पोस्ट के माध्यम से एक तो कॉलेज में भेज देना है और दूसरा उसी का जो है ये सब पेपर स्कैन करके और आपको DIOS के वेबसाइट पे ईमेल कर देना है, उनको मेल कर देना है, ये DIOS यानी ज़िला विद्यालय निरीक्षक को, ठीक है। इनका ये भी आपको डिटेल मिल जाएगी किस पे मेल करना है, इनकी मेल आईडी भी आपको उस ज़िले की मिल जाएगी। उसके बाद देखिए अगली बात आती है कि टाइपिंग। टाइपिंग में देखिए ये एक खास बात है कि जो पहले सबसे पहले टाइपिंग में होना है, तो अगर आपका एक पद खाली है तो उसके सापेक्ष में दस लोग जो है टाइपिंग के लिए बुलाए जाएंगे, ये मैंने बता ही दिया है। उसके बाद ये जो है देखिए क्वालिफाइंग नेचर की है, मतलब अगर किसी को टाइपिंग जो है वो बहुत ज़्यादा भी अच्छी कमांड है तो उससे हमें कोई मतलब नहीं है, बस उनको जो पच्चीस और तीस वर्ड्स का है लिमिट उसको अगर वो फुलफिल करता है तो वो एलिजिबल है और इसके कोई भी अतिरिक्त मार्क्स या कुछ भी ऐसा नहीं मिलेगा। उसके बाद देखिए हिंदी में 25 वर्ड्स पर मिनट की है, 25 वर्ड्स पर मिनट की है और ये कृतिदेव या मंगल फॉन्ट पे रहेगी। ऐसा वैसे इन लोगों ने किसी मतलब अपने नोटिफिकेशन पे तो नहीं लिखा है, पर ज़्यादातर इसमें जो है कृतिदेव मंगल चलता है यूपी ट्रिपल एस सी में, उस आधार पे ये चीज़ बताई जा रही है। कृतिदेव तो आप मान के चलिए कि ये तो हंड्रेड परसेंट श्योर है। और उसके बाद अगर बात करें कि इंग्लिश, तो इंग्लिश में देखिए थर्टी वर्ड्स पर मिनट, ठीक है, इतनी आपकी टाइपिंग होनी चाहिए, जो कि बाईस नवंबर को आपका ये होगा पेपर, ठीक है। और ये होगा कहाँ पे, तो ये राजकीय जो आईटीआई होते हैं संस्थान, उनमें ये आपके टाइपिंग टेस्ट होगा। उसके बाद आते हैं कि इंटरव्यू में, तो देखिए जब आपकी टाइपिंग बन जाती है तो उसमें फिर जितने लोग क्वालिफाई होते हैं उस हिसाब से फिर आपका इंटरव्यू के लिए वन अगर आपकी पोस्ट है तो उसके हिसाब से तीन जो है वो इंटरव्यू के लिए लोग बुलाए जाएंगे। और इसमें देखिए कि इंटरव्यू में ये फिर से इसकी मेरिट सूची जो बनेगी वो एक एक पद के सापेक्ष तीन लोगों को बुलाया जाएगा, उस हिसाब से मेरिट सूची बनेगी। और इंटरव्यू जो है वो बीस नंबर का है, ठीक है, इंटरव्यू का वेटेज कम है, 20 नंबर का है। और उसके बाद जो है इसमें देखिए एक ये चयन समिति बनेगी, विद्यालय स्तर पर एक चयन समिति बनेगी। इसको जानना थोड़ा सा इसलिए ज़रूरी है क्योंकि इसमें जो लोग कह रहे हैं कि धांधली का आरोप लगा रहे हैं कि धांधली होने की संभावना है, तो उसको हम लोग समझेंगे कि धांधली होने की कितनी संभावना है। इसके लिए ज़रूरी है कि हम पहले ये समझें कि चयन समिति जो है वो क्या है। तो इसमें जो लोग इंटरव्यू में सेलेक्ट करेंगे उसमें देखिए एक तो उस कॉलेज का मैनेजर रहेगा, मैनेजर के साथ में देखिए DIOS का मेंबर रहेगा एक, जो DIOS यानी आपका यही वाला जो जिला विद्यालय निरीक्षक है इसी का ये मेंबर रहेगा। उसके साथ में देखिए जिला सेवा योजन अधिकारी रहेगा, एक जिला सेवा योजन अधिकारी रहेगा उसके साथ में, या फिर अगर ये नहीं भी रहेगा तो इनके द्वारा नामित कोई मेंबर रहेगा। उसके बाद ITI का प्रिंसिपल रहेगा। और अगर इन सभी में, इन चारों में से कोई भी अगर OBC SC ST का नहीं है तो उसके लिए जिलाधिकारी जो है कोई ऐसे सदस्य को भी नामित कर सकता है ताकि इनका भी एक प्रतिनिधित्व बना रहे। तो इस तरह का एक जो चयन समिति रहेगी। ठीक है, उसके बाद हम लोग आते हैं जो इसकी सबसे महत्वपूर्ण बातें हैं उन पे। तो देखिए जो पे स्केल है वो बावन सौ बीस दो सौ का है, ग्रेड पे दो हज़ार का है। ये आपके लगभग जो है जो आपकी पहली सैलरी बनेगी ये थर्टी थाउजेंड के प्लस ही अराउंड बनेगी, जो कि जो है आपके लेखपाल पद के ही बराबर समझिए आप इसको। तो एक अच्छी खासी यहाँ पे सैलरी हमें मिल रही है, पे स्केल मिल रहा है। और इसके साथ में जो जॉब प्रोफाइल है वो आपको लगभग पता ही है कि कॉलेज में जो भी कॉलेज और कॉलेज आवर्स रहते हैं वो बहुत ज़्यादा तो रहते नहीं हैं। कॉलेज जो है वो आपका जो यहाँ पर वर्किंग आवर्स हैं तो वर्किंग आवर्स बहुत कम रहते हैं कॉलेज में या स्कूल में, जो इंटर कॉलेज और स्कूल्स हैं उनमें वर्किंग आवर्स कम रहते हैं। उसमें आपको थोड़ा बहुत जो भी काम रहता है वो सभी वहाँ पे करना रहेगा, जैसे कि टीसी, मार्कशीट, ये सब देना लेना, ये तमाम चीज़ें, फाइल्स मेंटेन करना, ये सब चीज़ें। तो ऐसा काम है, बहुत ज़्यादा जो है बर्डन नहीं होता है, वर्कलोड नहीं होता है। उसके साथ में वर्किंग आवर्स जो हैं वो कम हैं। उसके साथ में वर्क प्लेस जो है, चूँकि आप अपने ही ज़िले में ज़्यादातर लोग भरेंगे और जिसका भी हो जाएगा तो उसको अपने ज़िले में कार्य करना है, तो वहाँ पर देखिए कहीं ना कहीं एक सुविधा तो होती है अपने ज़िले में कार्य करने पे। उसके साथ में कि इंटर कॉलेज जो है उनका एक इंफ्रास्ट्रक्चर भी काफ़ी अच्छा रहता है as compare to primary schools, तो उनका इंफ्रास्ट्रक्चर भी अच्छा रहता है। उसके बाद में देखिए हॉलीडेज़ जो है आपको पता ही है कि जो भी स्कूल कॉलेजेस होते हैं उनमें हॉलीडेज़ की कोई समस्या नहीं होती, भरपूर मात्रा में हॉलीडेज़ रहता है, तो वो भी आपको एक एडिशनल बेनिफिट है। इसी कारण से देखिए एक तो आपके दिन प्रतिदिन जो आपका काम करने का समय है वो थोड़ा कम रहेगा, उसके साथ में कई सारी छुट्टियां रहेंगी, तो इस वजह से आप देखिए कि आप उसके साथ में कई सारे अन्य कार्य भी आप चाहें तो वो कर सकते हैं। जैसे आप अगर कोई और भी पढ़ाई करना चाहते हैं या मान लीजिए आप सिविल या किसी भी चीज़ की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो उसके साथ में आप अगर इस जॉब को पकड़ लेते हैं तो इसमें कोई हर्ज नहीं है, आपका जो है एक मतलब ठीक ठाक यहाँ पे सैलरी भी मिल जाएगी, अच्छी खासी सैलरी भी है, और उसके साथ में देखिए ये सारी कंडीशंस हैं और इतना आपको पर्याप्त समय मिल जाएगा कि आप अपनी अच्छी खासी पढ़ाई भी कर सकें।
और एक अपने जो है गृह, मतलब जो आपका गृह नगर है या आपका जो होम टाउन है उसमें भी रहकर आप पढ़ाई कर सकते हैं। उसके साथ देखिए कि आ, या फिर जैसे मान लीजिए कोई और अगर आप छोटा मोटा काम काम करना चाहते हैं, हॉबी है आपकी, तो उसको भी आप आसानी से फुलफिल कर सकते हैं। ये इस जॉब के बेनिफिट्स हैं। उसके बाद हम लोग बात करें मुख्य बात पे कि क्या धांधली होने की संभावना है। तो देखिए यहाँ पर अगर हम देखते हैं इस चीज़ को तो समझने की बात है। देखिए यूट्यूब पे कई लोग अपना अपना जिनका जो भी एजेंडा हो, मैं उनके बारे में नहीं जानता, कोई कमेंट भी मैं नहीं करना चाहता, परंतु आप इस चीज़ को समझिए कि एकदम से हमें ना प्रो गवर्नमेंट होने की ज़रूरत है ना एंटी गवर्नमेंट। हम लोग अपने तर्क के हिसाब से देखें। देखिए एक पद है, ज़्यादातर इस कॉलेजेस में एक है या फिर दो पद हैं, ज़्यादातर में ऐसा ही है कि एक या दो पद हैं, ठीक है। मान लीजिए कि आपका जो है ज़िला है, जैसे मान लीजिए कि आप लखनऊ में, लखनऊ में तीन या चार कॉलेजेस में वैकेंसी आई है, तीन चार कॉलेजेस में मान लीजिए आपके पाँच छः पद हो गए। अब उस पाँच छः पद या हम कह रहे हैं दस पद भी हैं, अब उनमें आप हर जगह अप्लाई करेंगे तो एक तो पहली बात कि आपका इतना इतना पैसा हर जगह आप मल्टीप्लाई कर लीजिए, ठीक है। उसके साथ में देखिए कि यहाँ पर क्या हो रहा था कि अभी तक एक लंबे समय तक इसको सरकार ने क्या होता था कि ये पहले, अब से पहले जो ये स्थिति होती थी वो ऐसी होती थी कि जो भी वैकेंसी खाली होती थी, एक या दो पद जो भी रहते थे Clerk के, तो वो उस कॉलेज में जो भी प्रिंसिपल या मैनेजर होते थे उनके कोई जान पहचान वाले या फिर उनके सगे संबंधी उस तरीके से एक नेपोटिज्म के तौर पर वहाँ पर उनकी भर्ती कर ली जाती थी या फिर पैसा ऐसा लेके कर ली जाती थी। तो ये देखिए सभी के लिए ये अच्छी व्यवस्था थी जो भी उस विद्यालय से जुड़े हुए थे। लेकिन जब सरकार ने ये कहा कि हमें पेट परीक्षा के माध्यम से और बाकायदा टाइपिंग और इंटरव्यू ये सब लेके करना है, तो फिर जाहिर सी बात है कि जो इससे डायरेक्टली अफेक्ट जो लोग हो रहे थे, यानी कि कॉलेज का जो मैनेजमेंट और प्रिंसिपल ये सब, तो वो लोग इसका विरोध करेंगे और उन लोगों ने भरपूर विरोध किया भी। इसी वजह से हम देखते हैं कि इस वैकेंसी में ठीक ठाक एक समय भी लग गया, पहले चुनाव की वजह से, उसके बाद इन सब वजहों से। बल्कि एक बार तो इससे पहले पूरी टाइमलाइन, डेट सब कुछ बता दी गई सर, सरकार के द्वारा, लेकिन मतलब विभाग के द्वारा सब कुछ बता दिया गया, उस पर भी ये कॉलेज वाले जो है अपना रिक्तियां का विवरण जो है वो नहीं भेज पाए। इस वजह से उसको फिर से टाइम अतिरिक्त देना पड़ा, धमकी के साथ में देना पड़ा। तो आप कहीं ना कहीं ये समझिए कि कॉलेज वाले जो है इस बात से बहुत खफा हैं। थोड़ी बहुत संभावना है कि वो ये चाहेंगे कि हम अपनी ही व्यवस्था बना के रखें, मतलब जो अपने ही लोगों को यहाँ पे एंट्री लें। ये उनकी, ये उनका पक्ष है और यही पक्ष ज़्यादातर लोग आपको बता भी रहे हैं। लेकिन यहाँ पे एक बात ये समझने की है कि इंटरव्यू जो है वो 20 नंबर का है, टाइपिंग होगी आपकी जो आईटीआई है वहाँ पर होगी, और जो टाइपिंग रहेगी वो तो सिस्टम पे रहेगी, उसमें कोई धांधली नहीं हो सकती है कि टाइपिंग जो है आ, कोई अगर नहीं भी कर पाता है तो उसको क्वालिफाई करा दिया जाए या फिर ये। अब मान लीजिए कि ऐसा अगर हो भी जाता है तो जो भी मतलब मैक्सिमम जो धांधली की संभावना बनती है वो इंटरव्यू में बनती है।
उसके पहले हमें लगता है कि यहाँ पर एक तो आपका पेट का स्कोर, पेट का स्कोर तो आपका जितना है वो उतना ही है। मान लीजिए कि अगर किसी का जो है पिचासी नंबर है पेट का स्कोर तो वो फिर है, उसमें कोई उसको कम ज़्यादा नहीं किया जा सकता है, ठीक है। वो ओपन डैशबोर्ड पे है सारी चीज़ें। और उसके बाद तो वहाँ पर जो इसमें मेजर अंक, मतलब मान लीजिए 20 अंक अगर इधर हैं तो 80 परसेंट जो है वो डिसाइड हो रहा है आपके परसेंटाइल से, पेट के परसेंटाइल से। तो यहाँ पर देखिए कि आपका जो ओवरऑल कट ऑफ बनेगी, आपकी जो ओवरऑल मेरिट बनेगी, वो ज़्यादातर डिपेंड होगी आपके पेट के परसेंटाइल पे। दूसरी बात कि आपका टाइपिंग जो है वो क्वालिफाइंग नेचर का है, उसमें अगर धांधली हो भी जाती है तो आपको उससे बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं होगा। अगर आप एक सीरियस कैंडिडेट हैं और आपने टाइपिंग अपनी क्वालिफाई कर ली है तो फिर आपको बहुत ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं है। अगर कोई और क्वालिफाई करा भी दिया जा रहा है, मान लीजिए एक परसेंट आप रख भी लीजिए कि अगर कोई क्वालिफाई करा भी दिया जा रहा है तो उसको जो आपके साथ लड़ाई करनी है वो तो इंटरव्यू और परसेंटाइल इन दोनों पर करनी है, जिसमें परसेंटाइल का वेटेज ज़्यादा है, जिसमें कोई धांधली होने की संभावना नहीं है। अब रही बात इंटरव्यू पे आते हैं तो इंटरव्यू में देखिए एक तो कम वेटेज है, उसके बाद जो चयन समिति है उसमें मैनेजर है, और ये तो मान लीजिए कॉलेज का अपना है, लेकिन उसके बाद डीआईओएस का मेंबर और जिला सेवा आयोजन अधिकारी, आईटीआई प्रिंसिपल, इन सभी को मैनेज कर पाना थोड़ा सा मुश्किल होता है। मान लीजिए एक बार को कि आप जो है आरोप लगाना ही चाहें कि ये भी हम मैनेज कर सकते हैं और सब चीज़ें स्कूल वाले मैनेज कर सकते हैं, तो भी हम एक बात ये आपसे कहना चाहेंगे कि ये इंटरव्यू 20 नंबर का है, इसमें हो सकता है किसी को 20 में 20 दे दिए जाएं, लेकिन आपको ऐसा नहीं है कि 20 में 0 दे दिए जाएंगे या 20 में जो है 10 ही दिए जाएंगे। आपको भी एक सम्मानजनक स्कोर दिया जाएगा अनटिल एंड अनलेस कि आपका बहुत ही ख़राब इंटरव्यू, मतलब आप जो है अगर यहाँ पे इंटरव्यूअर को गरिया के चले आ रहे हैं तो फिर संभावना है कि वो आपको 10 से या 5 से कम दे दें, मगर इतना भी कम ये नहीं देते हैं। ऐसा ज़्यादातर इंटरव्यूज़ में ये प्रोसीजर होता है और कहीं पे भी एक मतलब सम्मानजनक स्कोर तो देना ही पड़ता है। तो उस लिहाज से देखें कि ये संभावना बहुत कम है कि धांधली होगी, इसलिए इस बात को तो अभी आप हटा ही दीजिए कि इस वजह से अगर आप फॉर्म नहीं भरना चाहते हैं कि एक दो पद हैं और धांधली होगी, तो इस पर अब रहने दीजिए आप, ठीक है। ये एक्सक्यूज जो है उतना कुछ ठोस नहीं है, आपको ट्राई करना चाहिए इसको भरने की। और बाकी अगर हो भी गई तो फिर अब ठीक है, भगवान ही मालिक है उसके लिए। लेकिन संभावना की अगर हम लोग बात कर रहे हैं, यहाँ पे संभावना वर्ड लिखा है, संभावना की बात कर रहे हैं तो वो काफ़ी कम है, ठीक है। उसके बाद देखिए अगली बात पे अगर आते हैं तो कितने परसेंटाइल वालों को भरना चाहिए फॉर्म, भरें या नहीं। तो इसमें देखिए अगर आपके परसेंटाइल कम है, यानी देखिए इन्होंने जो एलिजिबिलिटी दी है वो तो 50 परसेंटाइल की दी है, ठीक है, लेकिन अगर आपके 50 परसेंटाइल के ऊपर हैं तो आपको ये फॉर्म कदापि नहीं भरना चाहिए। मेरा तो यही सजेशन रहेगा। बल्कि अगर मैं कहूँ कि 50 परसेंट हैं, 60 परसेंटाइल हैं, 70 परसेंटाइल हैं, 80 परसेंटाइल हैं, इन सभी पे आप मत भरिएगा। 80 के ऊपर वाले चांस ले सकते हैं, मगर 80 के नीचे वाले मत भरिएगा, क्योंकि वो आपका पैसा ही वेस्टेज होगा, बाकी कुछ नहीं है। आप समझिए कि एक या दो वैकेंसीज हैं और उस मतलब डिस्ट्रिक्ट में अगर मान लीजिए किसी डिस्ट्रिक्ट में दस वैकेंसी हैं भी, तो उस डिस्ट्रिक्ट में निश्चित तौर पे दस लोग तो ऐसे होंगे ही जिनके 80 परसेंटाइल के ऊपर नंबर है। दस नहीं बल्कि ये संख्या सौ डेढ़ सौ से ऊपर होगी। तो आप यहाँ पर ये समझिए कि आप लोगों को भरने, अब चूँकि साढ़े सात सौ या पाँच सौ रुपये हर कॉलेज के देने हैं, तो ये एक अच्छा खासा रकम है जिसमें कि आपका पैसा वेस्ट होने की संभावना है। अगर आपके परसेंटाइल कम है तो आप मत भरिए। अगर आपके 80 के ऊपर हैं तो आप इसलिए भर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे थोड़ी सी ये स्पेशलाइज्ड हो गई है, वो इस वे में कि ये एक तो ट्रिपल सी मांग लिया है और दूसरा कि आपका ये टाइपिंग मांगा है। तो देखिए कई लोग ऐसे हैं जो कि टाइपिंग उनकी नहीं तैयार रहती है, और अगर मान लीजिए अब से वो अवेयर भी होना चाहें टाइपिंग को लेके, तो भी ये जो है वो एक महीने में इतनी जल्दी आप दोनों टाइपिंग नहीं सीख सकते हैं, मतलब मुश्किल रहता है, थोड़ा मुश्किल रहता है। तो ये चीज़ें हैं। और ये ट्रिपल सी जो मांगा है वो भी कई ज़्यादातर लोगों के पास रहता है, लेकिन कई लोग ऐसे भी हैं जिनके पास नहीं भी रहता है। तो इसलिए 80 के ऊपर अगर आपका परसेंटाइल है, 80 के ऊपर अगर आपका परसेंटाइल है तो आपको भर देना चाहिए फॉर्म, अगर उससे नीचे है तो मैं यही कहूँगा कि नहीं भरना चाहिए। उसके बाद देखिए उसके नीचे लिखा है कि क्या 40 दिनों में टाइपिंग सीखा जा सकता है। तो इसमें मैं यही कहूँगा कि 40 दिनों में मुश्किल होता है कि आप हिंदी इंग्लिश दोनों टाइपिंग सीख सकें, लेकिन मैं अपने कई ऐसे स्टूडेंट्स को जानता हूँ जो कि 40 दिन में क्या एक महीने में वो टाइपिंग सीख के, हिंदी इंग्लिश दोनों टाइपिंग सीख के उन्होंने वो जूनियर असिस्टेंट या ऐसी कोई परीक्षा जो है वो क्वालिफाई की है। तो इसलिए इसमें अगर आपको जॉब पाना ही है, आप मेहनत करना चाहते हैं, तो आप फिर पाँच पाँच छः छः घंटे करके टाइपिंग ये कर लीजिए, क्योंकि और कुछ है ही नहीं इसमें, पेपर है ही नहीं। तो आप केवल टाइपिंग की तैयारी कीजिए, तो आप पाँच पाँच छः छः घंटे अगर करते हैं तो आराम से इसको कर सकते हैं। आराम से तो नहीं, थोड़ी मुश्किल है, परंतु इसको किया जा सकता है, इतना भी मुश्किल नहीं है। उसके बाद देखें कि अदर डिस्ट्रिक्ट से भर सकते हैं कि नहीं। तो जी हाँ, आप लोग अदर डिस्ट्रिक्ट से भी फॉर्म भर सकते हैं। आप लोग जहाँ जहाँ से चाहें वहाँ वहाँ से फॉर्म भर सकते हैं। इसी प्रकार से अदर स्टेट वाले जो हैं उनको भी लेके यहाँ पर कुछ कहा नहीं गया है इस फॉर्म में। तो अदर स्टेट वाले भी अगर आपने पेट परीक्षा दी है और सारी एलिजिबिलिटीज़ आप पूरी करते हैं तो आप लोग भी भर सकते हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है। उसके बाद देखिए कि एक से ज़्यादा कॉलेज में अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं। पहले ही बताया कि एक से ज़्यादा कॉलेज में भी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। उसके साथ में एक ये है कि फॉर्म की सूचना कैसे मिलेगी। तो देखिए फॉर्म की सूचना कैसे मिलेगी, इस पर मेरा कहना यही है कि आप लोग जो आपके जैसे इसमें जो नोटिफिकेशन में कहा गया है कि जो भी दो सबसे ज़्यादा जिनका प्रसार वाले अखबार हैं उस राज्य में, उसमें उसकी सूचना दी जाएगी। तो जाहिर सी बात है कि आप दैनिक जागरण को तो आप इस मामले में स्टैंडर्ड मान सकते हैं कि दैनिक जागरण में तो वो वैकेंसी आएगी ही। आप दैनिक जागरण जो भी आपके ज़िले में, जिस भी ज़िले में आए, आप छः तारीख से लेके उसको पर डे जो है अच्छे से चेक कीजिए डिटेल में। हो सकता है ये बहुत छोटे में ही कहीं पे दिया हो, और जो कहीं कहीं पे बड़े में भी दिया जा रहा है उसका नोटिफिकेशन कहीं कहीं बहुत छोटे में ही दिया जा रहा है।
तो आप इस चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा अवेयर रहें कि इसकी सूचना हमें कैसे मिल सकती है इस बारे में, क्योंकि जो अन्य चैनल्स हैं वो सब कुछ ना कुछ ऐसे अफवाह भी उड़ाते रहते हैं। तो आप किसी चैनल के भरोसे ना रह के आप सीधा खुद से ये कोशिश कीजिए कि आप यहाँ पर अपने अखबार, जो अपने ज़िले के अखबार हैं, वहाँ पर ये पता कर लें कि किस कॉलेज में कहाँ पर वैकेंसी खाली है, और फिर सीधा आप चूँकि उसी एरिया में रहते हैं, आप सीधा उस कॉलेज में जाके और सारी डिटेल्स पता कर लीजिए। उसके अलावा भी अगर आपको किसी कॉलेज में भरना है तो वहाँ पे भी भर दीजिए। तो ये सारी बातें थी जो इससे रिलेटेड कुछ एक शंकाएं लोगों के मन में थी। अच्छी वैकेंसी है, अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं, आगे भी करना चाहते हैं तो उसके लिए भी बहुत अच्छी है, या फिर आप अपना कुछ छोटा मोटा काम धंधा भी करते हैं और साथ में इसको करना चाहते हैं तो भी बहुत अच्छी वैकेंसी है। अगर आपके 80 परसेंटाइल से ऊपर मार्क्स हैं और ट्रिपल सी वगैरह क्वालिफाइड है और टाइपिंग में भी अगर आपका ठीक ठाक स्थिति है तो आप इसको निश्चित तौर पे भरिएगा। और आ, मेरी तो यही सलाह रहेगी। बाकी देखिए सारी चीज़ें मैंने आपको लगभग एक्सप्लेन कर दी। अगर आपको कोई और भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा, या फिर हमारे Telegram group से जुड़ जाइएगा। वहाँ पर अन्य विषयों की भी नियमित रूप से तैयारी कराई जाती है, प्रैक्टिस कराई जाती है। उससे आपको निश्चित तौर पे अपनी तैयारी में बहुत ज़्यादा लाभ होगा। Telegram group हमारा InFocus Civil Academy नाम से ही है, जिसका डिस्क्रिप्शन में हम लोग उसका लिंक भी दे देंगे। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। आज की जानकारी यहीं तक थी। नमस्कार।